Hello everyone, today we will discuss about class 7th science chapter 2 part 2 nutrition in animals. Last session में हमने बात की थी ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम की, कैसे भोजन जो रहता है वो पचता है, डाइजेस्ट होता है। आज हम बात करेंगे अमेजिंग फैक्ट के बारे में। Starfish feeds on animals covered hard shell of calcium carbonate. जो स्टारफिश होती है वो कैसे एनिमल्स को खाती है? ऐसे एनिमल्स को जिनका कवच, जिनकी बाहरी सतह कैसी होती है, कैल्शियम कार्बोनेट की बनी हुई होती है। After opening the shell the starfish pops out its stomach through its mouth to eat the soft animal inside the shell. क्या करती है फिर, जब वो सेल, जब उन एनिमल्स की सेल्स क्या होती है, ओपन होती है, तो स्टारफिश क्या करती है, अपना स्टमक बाहर निकालती है और उन एनिमल्स को वो क्या कर लेती है, उनके सॉफ्ट पार्ट को वो खा लेती है। The stomach then goes back into the body. फिर खाना धीरे धीरे क्या होता है, डाइजेस्ट होता है। सेकेंड है हमारा मिल्क टीथ और permanent teeth. Milk teeth and permanent teeth, दूध के दांत होते हैं और परमानेंट टीथ होते हैं जो कि स्थायी होते हैं, हमेशा के लिए होते हैं। तो मिल्क टीथ क्या होते हैं, मिल्क टीथ जो होते हैं वो आ, हमारे जो टीथ होते हैं वो दो सेट में होते हैं। मिल्क टीथ दूध के दांत जो होते हैं वो छः से आठ साल की उम्र तक रहते हैं और वो गिर जाते हैं। उसके बाद आते हैं परमानेंट टीथ जो कि क्या होते हैं, बिल्कुल परमानेंट होते हैं, स्थायी होते हैं और हमारी जो लास्ट लाइफ की जो लास्ट स्टेज होती है तब तक वो होते हैं। और fall off during old age, old age में वो गिर जाते हैं due to some dental disease, कुछ डेंटल डिसीज की वजह से वो गिर जाते हैं। थर्ड है हमारा the working of the stomach was discovered by strange accident. जो हमारा स्टमक है उसकी कैसे खोज हुई, was discovered by strange accident. एक एक्सीडेंट, एक्सीडेंट एक दुर्घटना की वजह से हमारे स्टमक की खोज हुई। कैसे खोज हुई? In 1822 a man name Alex Saint Martin was badly hit by a shotgun. ठीक है, 1822 में एक व्यक्ति था एलेक्स सेंट मार्टिन था, उसे बुरी तरीके से क्या हो गया था, गोली लग गई थी। The bullet had seriously damage the chest wall. उस बुलेट ने क्या किया था, सीरियसली डैमेज द चेस्ट, उसकी जो चेस्ट की दीवारें थी, छाती की जो दीवारें थी, उसको बुरी तरीके से उसने क्या कर दिया था, डैमेज कर दिया था। And made a hole in his stomach, उसके पेट में क्या हो गया था, यहाँ पे छेद हो गया था। He was brought to an American army doctor William Beaumont. वो कहाँ गया, ही वाज, वो कहाँ गया, एक अमेरिकन डॉक्टर था विलियम ब्यूमोंट के पास वो गया। The doctor save the patient, उसने क्या किया, जो डॉक्टर था उसने उस व्यक्ति को तो बचा लिया, but he could not close the hole properly, लेकिन वो जो होल उसके पेट में हो गया था उसको ठीक तरीके से वो क्या नहीं कर पाया, बंद नहीं कर पाया। लेफ्ट इट बैंडेज, फिर उसने क्या किया, वहीं पे पट्टी वट्टी बांध ली।
Beaumont took it as a great opportunity to see the inside of the stomach through the hole. Beaumont जो था उसे क्या क्या हुआ? एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी मिली, एक बहुत अच्छा मौका मिला to see the inside of the stomach, पेट के अंदर देखने का बहुत अच्छा उसे मौका मिला उस हॉल के ज़रिए, ठीक है। He made some wonderful observation, उसने बहुत ही अच्छी ऑब्जर्वेशन उसके अंदर देखी। क्या देखा उसने? Beaumont found that the stomach was churning food. Beaumont जो था उसने देखा कि जो पेट था, उसका स्टमक था, उसके अंदर क्या हो रहा है, खाना पच रहा है या मिक्स हो रहा है, ठीक है। It its wall secrete a fluid which could digest the food. उसने देखा कि उसकी जो दीवारें थी उसमें से फूड का फ्लूइड का क्या हो रहा है, सिक्रेशन हो रहा था, जो कि खाने को क्या कर रहा था, पचा रहा था। He also observe that the end of the stomach opens into the intestine only after the digestion of food inside the stomach is completed. उसने ये भी ऑब्जर्व किया कि जब खाना इस जो स्टमक है उसका एंड कहाँ से लग रहा था, इंटेस्टाइन, जैसे यहाँ पे इंटेस्टाइन आ जाती है इस तरीके से। तो उसने देखा कि जब खाना पूरी तरीके से घुल गया है, पच गया है, उसके बाद वो किस में चला जाता है, इंटेस्टाइन में। तो इस तरीके से जो एलेक्स एंड मार्टिन था उसके द्वारा जो ब्यूमेंट जो विलियम ब्यूमोंट था उसने क्या की, डिस्कवरी की, किसकी, पेट के अंदर क्या क्या होता है उसकी, ठीक है। यहाँ पे हम थोड़ा सा टीथ भी देख लेते हैं। Arrangement of teeth and different types of teeth. तो हमारे जो टीथ होते हैं वो अलग अलग तरह के होते हैं। यहाँ पे वन टू थ्री फोर जो होते हैं वो उन्हें इंसीसर्स बोलते हैं। वन टू यहाँ पे ये जो दो होते हैं इन्हें बोलते हैं हम कैनाइन। ये हमारे जो चार टीथ होते हैं ये प्रीमोलर होते हैं और लास्ट के जो तीन और तीन यहाँ पे जो छः होते हैं, जैसे ये अलग अलग होते हैं बार। तो ये सिक्स हो गए हमारे मोलर, फोर ही हमारे प्रीमोलर, के नाइन और इंसीसर्स। ये हमारा पूरा हो गया सोलह का सेट, ठीक है। ऐसे ही हमारे सिक्सटीन ऊपर होते हैं और सिक्सटीन नीचे होते हैं। तो इस तरीके से हमारे टिथ का ये अरेंजमेंट यहाँ पे दे रखा है। यहाँ पे नंबर्स आपको डालने हैं उसके कितने कितने, ठीक है। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.